हेलो गाईज, वेलकम टू ये न्यू ब्लग, फ्रेंट्स कल मैं एक वीडियो डाला था, जो कि था सेक्टर 13 का फटाका का दुकान सब, याने कि बॉम का जो मार्केट लगा था, दिवाली का बजार, उसी रिगाडिंग था, तो मेरे को इतना बड़ा मार्केट देख कैसा नहीं लगेगा, मेरे कासा लगा था, लेकिन मैं गलप था, एक धाई से मेरे को पता चला, कि पावर हाउस रोड में, रावर के लागा जो पावर हाउस रोड है, वहाँ एक ट्रक फरक का फिल्ड है, जहां दुर्गा पुजा भी हुआ था, उसका मेरे चैनल में, आपको द और केला में दुकान लगेगा, लेकिन ऐसा बात नहीं है, वहाँ भी अभी दुकान लगा है, तो वहीं आप लोगको मैं भी लेकर के जा रहा हूँ, और पूरा डिटेल नहां का दिखाने का ट्राइ करूँगा, तो गाइस, वेट एंड वाच, क्योंकि परसोरी दिवाली ह गाइस देखें, यह अपना में रोड है, सौरी यहां नहीं की रिंग रोड, इधर जाएंगे तो देखिए, यहां ट्रक सब खड़ा है, आप लोगको दिख रहा होगा, यह देखें, दुकान सब लगा हुआ इधर, यह जो आप लोगको गाड़ी का दिख रहा है ना, यह देखें, यह जो सिधा रास्ता दिख रहा है आप लोगको, पावर हाउस, आगे प्लांट साइड, फिर सिधा सिधा रास्ता है, तो अगर यहां से आप लोग देखेंगे, तो यह ऐसे दिखेगा, तीन चार लाइन का है, मैं आप लोगको टोटाल अभी गीन के बता भी देता हूँ कि कितना दुकान लगा हुआ है, सेक्टर 13 से तो बहुत छोटा है, लेकिन यहां पास में जो लोग रहते हैं, वो लोग के लिए सेक्टर 13 जो बहुत दूर है, और यह बहुत पास होगा, इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूँ देखें जिरे दिरे जो है, दुकान अल्मोस्ट लग चुका है, 99% दुकान लग चुका है, और इधर तो देखें, भीड भी चालू हो गया, यह उपर नंबर भी दिख रहा है, आप चाहें तो कोई भी नंबर में कॉल करकर पूच सकते हैं, देखें भीड लगना चालू हो दोने गया, यह जो है, यह दूसरा लाइन है, यह यह मार्कट का यह दूसरा लाइन है, यह दूसरा लाइन है, यह पहला लाइन का दुकाना देखिए यह दूसरा लाइन फ्रेंट्स यह देखिए यह जो है यह रिंग रोड है और यहां से आप लोग ऐसे भूमना है भूम करके यह देखिए जो गाड़ी वगरा रखा हुआ है यहाँ आना है अगर आप लोग यहाँ शॉपिंग करने आना चाते हैं बॉम अगरा खरिदने आना चाते हैं तो देखिए यहाँ गाड़ी रखा हुआ है आप लोग को यहाँ गाड़ी रख करके जाना पड़ेगा देखिए अभी टाइम साड़े तीनोरा दुपहर में भेड भीड से लोखना चालूऊ गिया है यह जो है सेकेंड लाइण है दखिए पहला लाइण।旬 लाइण उसका पीछ थर्ड लाइण। थार्ड लैन में आप लोखनको सेड़ा है वीडियो में बने रही है। और यह है तीसरा लाइण। देखे गाईज यह लाश्ट लाइन का है तीन लाइन में आप लोको दिखा चुका हूँ देरे देरे भेड़ जामा हो चुका देखिए गाईज जो लोग रावर के ला साइट रहता है फफाहाउस से जा करके खरीच सकते हैं और जो लोग सेक्टर साइट या छेंट साइट रहता है वो लोग सेक्टर 13 से जा करके बॉम फटाका जो भी खरीच सकते हैं तो गाईज उमीद करता हूँ आज का ब्लॉग आपनो को जरूर पसंद आए औगा अगर मेरा knowledge में आएगा कि कहीं और भी ऐसे मिल रहा है तो मैं उसका भी blog जरूर बनाऊंगा तो guys आज के लिए बस इतना ही उम्मीद करता हूँ आप लोग को blog जरूर पसंद आएगा और आप लोग like, share, subscribe जरूर करेंगे guys मिलता हूँ कुछ दिन बाद, एक और नेया place, एक और नेया ब्लाक जाता हूँ तो तो बिल टाटा, bye bye